Hello guys and welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी shikanji बनाने की रेसिपी। इसको बनाने के लिए आप एक ग्लास दूध को बॉईल कर लें और हाफ में रिड्यूस कर लें। उसके बाद आप इसमें two to three tablespoon sugar add करें। शुगर की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा और बढ़ा सकते हैं। उसके बाद इसको थोड़ा ठंडा कर लें। फिर आप इसमें थोड़ा सा केसर और हाफ टेबल स्पून इलायची पाउडर ऐड करें। आप चाहें तो केसर को पहले से गुनगुने दूध में डालकर रख सकते हैं और फिर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इस मिक्सचर को कम्प्लीटली ठंडा कर लें। ठंडा होने के बाद आप इस मिक्सचर को मिक्सर ग्राइंडर में डालिए और फिर इसमें वन फोर्थ कप दही ऐड करिए। उसके बाद इसे अच्छे से एक मिनट तक ब्लेंड कीजिए ताकि ये स्मूथ हो जाए और फिर इसे आप एक घंटे या आधे घंटे तक रेफ्रिजरेटर में रख दीजिए। That's it. Garnish it with some nuts and enjoy.